इस वीडियो में कुछ ऐसी बात करने वाला हूं कि मेरी बात आपको अगले 6 महीने तक हर दिन याद आएगी। यह आपकी ग्रोथ के लिए बहुत जरूरी है। Welcome to this new video. ये वीडियो आपकी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। क्यों मैं इतना कॉन्फिडेंटली बोल रहा हूं? आपने एक शेर सुना, एक बहुत फेमस शेर है बशीर बद्र साहब का, हर आदमी में होते हैं कई आदमी, जिसको भी देखना कई बार देखना। मतलब हम लोगों के अंदर कई पर्सनैलिटी होती है, एक फेसेस के अंदर कई फेसेस होते हैं। कैसे ये चीज आपको हेल्प कर सकती है लाइफ में ग्रो करने के लिए, इस वीडियो में देखने वाले हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो मेक श्योर आप भी इसको सब्सक्राइब करें एंड वीडियो अच्छा लगेगा आपको तो लाइक जरूर करना। इस वीडियो में मैं आपको कई चीज बताने वाला हूं जो आपकी लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बट आप Face reading को और ज्यादा सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरी अपकमिंग वर्कशॉप का लिंक है। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद उस लिंक पर जाके अपकमिंग वर्कशॉप के लिए अपनी सीट जरूर बुक करें। आपका ये जो फेस है इसके अंदर दो फेसेस हैं। क्या बोला मैंने? यस, आपका, मेरा, हम सबका, दुनिया में जितने भी फेसेस हैं, जितने भी लोग हैं, सबके फेसेस में दो फेसेस हैं और ये नेचुरल प्रोसेस है। अभी इस वीडियो को पॉज करके मिरर में, अपने मोबाइल में अपनी पिक्चर निकालकर अपने फेस को अच्छे से देखिए। क्या आपके फेस में दोनों ईयर्स, दोनों कान सेम है, दोनों आईज सेम है, दोनों आईब्रो सेम है, दोनों चिक्स, दोनों गाल सेम है, या दोनों लिप्स के एंडिंग सेम है? सेम नहीं है, डिफरेंट है। क्यों है ऐसा? क्योंकि हमारे फेस में होता है लेफ्ट एंड राइट फेस। आपका जो राइट हैंड है उस तरफ होता है राइट फेस और लेफ्ट हैंड है वहां होता है लेफ्ट फेस। क्या बोला मैंने? I am again repeating. मेरे पिक्चर जो है वो मिरर हो रही है तो मेरा राइट आपको लेफ्ट लगेगा। आपका फेस अगर दो पार्ट्स में डिवाइड हो वर्टिकली तो राइट हैंड साइड वाला फेस राइट फेस है और लेफ्ट हैंड साइड वाला फेस लेफ्ट फेस है। अभी इसका मीनिंग क्या है और कैसे ये आपकी लाइफ में, आपकी ग्रोथ में हेल्प कर सकता है? ग्रोथ वाली बात लास्ट में बताऊंगा, इसलिए मेक श्योर आप ये वीडियो बीच में ना छोड़े, लास्ट तक देखें, क्योंकि लास्ट में आपके काम की बहुत जरूरी बात है। अभी जो मैंने बोला उसका मीनिंग क्या है? आपके दो ईयर्स सेम नहीं है, फेस के अंदर दोनों ईयर्स सेम नहीं है, स्लाइटली थोड़ा सा डिफरेंस है, दोनों आईज सेम नहीं, दोनों आईब्रोज सेम नहीं है। इसका मीनिंग क्या है? मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूं। Face reading में जो छोटी आईज होती है, जिनकी आईज बहुत छोटी होती है, वो थोड़ा मटेरियलिस्टिक लोग होते हैं, थोड़े सेल्फ सेंटर्ड होते हैं। सेल्फ सेंटर्ड होना अच्छी बात भी है, बुरी बात भी है। अगर ये ज्यादा है तो प्रॉब्लम है, और एक लिमिट में अगर कोई सेल्फ सेंटर्ड है तो ठीक है।
अभी ये अगर जितनी ज्यादा छोटी आईज है मतलब वो उतना ज्यादा सेल्फ सेंटर्ड है, उतना ज्यादा मटेरियलिस्टिक है, उसको मटेरियलिस्टिक चीजें बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करती है। जिनकी बड़ी आंखें हैं वो एक्सप्रेसिव लोग हैं, लोगों को फेस वैल्यू पे लेते हैं, अट्रैक्टिव लोग हैं, उनकी पर्सनैलिटी अट्रैक्टिव होती है। ये काफी बैलेंस्ड लोग होते हैं। They are very firm in their will power. अब इंपॉर्टेंट चीज, जो राइट फेस होता है वो आपकी पब्लिक प्रोफेशनल लाइफ के बारे में बताता है, और जो लेफ्ट फेस होता है वो आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में बताता है। आप अपने कलीग्स के साथ, अपने क्लाइंट्स के साथ कैसे हैं, वो आपका राइट फेस बताएगा। आप पर्सनल लाइफ में अपने सिबलिंग्स के साथ, अपनी फैमिली मेंबर्स के साथ कैसे हैं, वो आपका लेफ्ट फेस बताएगा। अगर किसी की राइट I छोटी है, मतलब जो राइट साइड की आंख है वो छोटी है लेफ्ट साइड के कंपैरिजन में, तो वो उसकी पर्सनैलिटी के लिए क्या बताती है? इसका मतलब आप अपनी पब्लिक और प्रोफेशनल लाइफ में थोड़े मटेरियलिस्टिक ज्यादा हो, थोड़े सेल्फ सेंटर्ड ज्यादा हो in comparison to your personal life. हो सकता है पर्सनल लाइफ में इतने ज्यादा सेल्फ सेंटर्ड नहीं हो, अपने फ्रेंड्स के लिए, फैमिली मेंबर्स के लिए हमेशा तैयार रहते हो, but when it comes to professional life you are self centred. ऐसे जो लेफ्ट और राइट फेस है इस तरीके से रीड किया जाता है। एक और एग्जाम्पल दे रहा हूं, अगर किसी का राइट ईयर ज्यादा लंबा है लेफ्ट के कंपैरिजन में, इसका मीनिंग क्या है? लॉन्ग ईयर्स का मतलब होता है good leadership power, long ears का मतलब होता है गुड रिस्क टेकिंग पावर। अगर किसी का एक साइड का ईयर लंबा है एक साइड से, फॉर एग्जाम्पल राइट का लंबा है लेफ्ट साइड से, तो वो इंसान अपनी प्रोफेशनल लाइफ में रिस्क लेगा बट पर्सनल लाइफ में रिस्क उतना नहीं लेगा जब दोनों लाइफ को कंपेयर करेंगे। अभी बात करते हैं इसको आप प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे अपनी ग्रोथ में यूज कर सकते हैं। आप बिजनेस में हैं या जॉब में हैं, आप Face reading को यूज करके अपनी इनकम बढ़ा सकते हैं। कैसे? अगर आपको Face reading आती है तो आप किसी भी इंसान को अच्छे से समझ सकते हैं, कौन किस जगह ज्यादा मटेरियलिस्टिक है, किस जगह ज्यादा रिस्क टेकिंग किसकी एबिलिटी है, और भी बहुत सारी चीजें Face reading में। अगर आपको Face reading के बारे में ज्यादा सीखना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरी अपकमिंग Face reading workshop का लिंक है। Go and book your seat after this video. तो अगर आपको अपने क्लाइंट को कन्विंस इजीली करना है, अपने बॉस को, अपने एचआर को सैलरी के लिए जल्दी कन्विंस करना है, तो Face reading उसमें बहुत हेल्प करती है। जो मैंने लेफ्ट राइट फेस का एग्जाम्पल दिया, जो एग्जाम्पल्स दिए, ये चीजें आप प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करके अपनी लाइफ को बेटर बना सकते हैं, अपनी ग्रोथ को और ज्यादा फास्ट कर सकते हैं। अब एक चीज और, जो आपका राइट फेस होता है वो चीजें बताता है जो आपने, वो क्वालिटीज बताता है जो आपने अपनी मदर से इनहेरिट की है, और जो लेफ्ट फेस है वो बताता है वो क्वालिटी जो आपने अपने फादर से इनहेरिट की है। Right face for mother, left face for father. ये वीडियो में इतना ही, बट आप Face reading को और डिटेल में सीखना चाहते हैं तो इस डिस्क्रिप्शन में अपकमिंग वर्कशॉप का लिंक है। Go and book your seat for upcoming face reading workshop. Video अच्छा लगा तो जरूर लाइक करें, इसे अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करें। This is Gaurav Dwivedi signing off until you meet again. Live large.